हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज मैं अपना जो रिजल्ट है ना वो मैं आपको फिर से लाइब दिखाने वाला हूँ और जो जिन भाई को लगाने की तरीका नहीं मालूम है जिन भाईयों को चार महीना हो गया तीन महीने लगाते हुए हो गया है निवे लोसन तो उनके ब बताऊंगा जो भाई फर्स्ट से लगाना चाहते हैं उनके बार में बताऊंगा मैं जो भाई अगर फर्स्ट से लगाना चाहते हैं तो निवे लोसन को आप फहले मगवा लें ओरिजिनल ठीक है और डर्म रोल जो होता है 1.5 mm का और एक बेबी से इंपो ठीक और उसके नहीं भी अगर आपके बाल जहां नहीं है वहां पर अस्तुरा लगवा लीजिए ठीक है यानि टकला हो जाएं वहां पर जहां पर बाल आपके गिर रहे हैं टकला होना बहुत जरूरी है सबसे पहले बात कुछ भाई बोलते हैं टकला होना जरूरी है नहीं है होना है भाई फार्ष्ट बार आप टकलः हो जाएं जहां पर बाल नहीं है ठीक हैं उसके बाद आपको सरको बेबी सेव्पु से धुलना है और उसको सरको सुखा लेना है ठीक उसके बाद में आपको 10 मिट डर्मरूल को यूज करना है फिर आपको तेल लगाना है नियू ये लोशन ठेक है जाना पहुंचे तो आप उंगली से लगा लो कोई मुस्किल नहीं है और उसके बाद फिर 10 मिट आपको डर्मरूल चलाना है सुबे साम यही करना है आपको तकरीमन तीन मन्त दो मन्त में आपका रिजल्ट आजएगा तीन चार मन्त में आपका पूरा भर के आएगा और डर्मरूल को गरम पाने से आपको धुलना यह याद रखना ठीक है साफसफाई खौशी बगएरा जो कालापन होता है बाल भूरा ह है वो चीज आपको क्या करना है आप सही से इसको समझ लेजिए पहले उसके बाद यूज किजिए ठीक है समझना पहले बहुत जूरी थोड़े से वीडियो देखा भग हम जान गए नहीं ऐसा ना करें थोड़े से वीडियो आप लोग देखते हैं और चले जाते हैं भाई पूरी वीडियो देखके समझ लिए करो उसके बाद में फिर आपको इस्तिमाल करना होता है पूरु उसको पहले समझ लो कि क्या वीडियो में बताया हैं क्या करना है हमको बस थोड़ा देखा हम जानगे यह वह रोज पकाते हैं यही वीडियो बना गए तो मेरे भाई हमार आप लोगों का रेजल्ट भर के आ जाएगा तीन मंत में आपको कुछ बोलने की जो उतने हैं आपको गंजपन खतम हो जाएगा ठीक और जो भाई चार मंत लगा जोगे हो बोलते हैं कि हमके अपनी लोसन लगाए या तेल आओ कोई कोई भी तेल यूज करें तो भाई अभ पहले के रेजल्ट अभी के रेजल्ट में सब कुछ सो कर दूँगा आपको आपको बाल आपके बड़े हो जाते हैं तो आप एक से डियर नंबर मसीन चलवाए सकते हैं बाल चोटे करने इसलिए कि आपका तेल कम लगेगा जब तीन मंत आपका कंप्लीट हो जाए तीन में चार मंत तो आप एक बार टकला हो जाए उसके बाद में जो बाल आए आपको कुछ करने जोत नहीं है और जो भाई बोलते हैं कि पांच-चार मंत हो गया भाई आप क्या लगाए सर पे तेल लगाए या कोई भी जो तेल आपन चलता है डबारामना जो भी तेल जलता है बोल उसी को लगा लें यह कोई बुरा नहीं यह अभी अभी कोई तेल यूज ना करें अपने सर पे नहीं आपका बाल वापत जा सकता है 100% कोई रोकने वाला नहीं फिर से जड़ जाएगा कोई केमकल की चीज कोई भी तेल आपको यूज नहीं करना है बार बार बता रहा हूं वीडियो को समझ लिया करें फिर यूज किया करें नियु रोसन एक ऐसा प्रोडिक्ट है भाई कि पहली बार निकला है कि बाल निकालने के लिए और आप लोगों का जो सर पे कालापन होता है ना तो इससे कालापन से घबलाने के जोगत नहीं है और खौशी जो बहाती है न उससे भी आपको प्रसान होने के जोगत नहीं मेरे भाई और ये जो बाल भुरा है ना आपके सर में मोटा बोलते नहीं हो रहा काला नहीं हो रहा है आप तो भाई जब आपको चारवंद कंप्लीट हो जाए ना एक बार आप गंजे हो जाना उसके बाद में कोई तिल प्रसान को थोड़ो से मार के यानि हाथ से लगा लेना और उसके बाद एक महिने तक देखना एक महिने से दो महिने के बीच में आपका बाल मोटा हो जाएगा इंशालला यह जो मैं बताया हूं इस पर आप फोलो करें ऐसे यूज करें पहले अभी कर दिखा जाता हूं और दो पहले के मेरा पिक है मैं स्केन पर लगा दूँगा और आप देख सकते हैं यह मेरा यह बाल यहां से पूरा नहीं था है ठीक है पूरा बीच में नहीं था बाल देख सकते हैं अब देख लिए होगा अपने पूरा नहीं था और आप लोग को परसान होने की जुरूत नहीं है मैं इसमें कलर लगा लिया तो डाई लगा यूज किया था चिक किया था कि उससे बाल जाता है कि नहीं तो भाई वापस मेरा बाल धंड़ना श्टार्ट कर दिया था क्योंकि मैं था ना किम पलए होती है मफ लगा कर दिया ठीक है और भाई आप बाल मौटा करना है तो आप गंजे हो जाना ठीक है, सुनने मेरी कात गवर से, गंजे होने के बाद में आपको एक हफ्दा ủ स्भी उसके बाद में आपको ड्रुमन sworn को यूज2019 नहीं करना है बस आपको कभी भी तेल लगाना है, आप से पक्खाग मार लो यानि नीवे लोसन के सिवा और भी कब तक मैं आपको पता दूँ, एक साल के अंदर आपको कुस यूज नहीं करना, जब आपको एक साल कम्पलेट हो जाए, फिर आप कोई भी तेल लगा उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठेक है, तो वीडियो अगर सही लगती हो मेरी तो बाई चैनल को सब्सक्राइब लाइक लाइक जरूब किजिए बाई और चैनल को सब्सक्राइब के लिएगा ऐसे बीटियो में लाते रहूंगा